हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? उम्मीद है सब अच्छे से हो गए। आप सबको भगवान बहुत खुश रखे। दोस्तों, आज के वीडियो में बात करेंगे कुछ बेस्ट गैस गीजर्स के बारे में, क्योंकि आप लोगों की रिक्वेस्ट आ रही थी कि कुछ बेस्ट गैस गीजर्स मैं आपको सजेस्ट करूं। तो इस वीडियो में पाँच छह गीजर मैं आपको सजेस्ट करने वाला हूं जो लो प्रेशर पर काम करते हैं और आईएसआई सर्टिफाइड हैं, और कुछ ब्रांडेड हैं, कुछ नॉन ब्रांडेड हैं। प्राइस भी मिले जुले हैं, कुछ सस्ते हैं, कुछ महंगे हैं, तो आप अपने बजट के हिसाब से परचेज कर सकते हैं। क्योंकि सेफ्टी फीचर्स की बात करूं तो सभी तरह के सेफ्टी फीचर्स सभी गैस गीजर्स में अवेलेबल हैं। ड्राई बर्निंग से प्रोटेक्शन मिल जाएगी सभी में, ओवर हीटिंग से प्रोटेक्शन मिल जाएगी, या फिर बर्निंग आउट यानी कि गीजर से बाहर अगर फ्लेम निकल जाए किसी भी वजह से तो उस कंडीशन में भी आपको प्रोटेक्शन मिल जाएगी, गीजर बंद हो जाएगा। चाइल्ड लॉक मिल जाएगा, ऑक्सीजन का भी सेंसर मिल जाएगा, अगर ऑक्सीजन कम होगी तो आपका जो गीज़र है वो बंद हो जाएगा। इसी तरह से और भी बहुत सारे सेफ्टी फीचर्स को ध्यान में रखते हुए मैंने ये लिस्ट तैयार की है। तो आपको जो भी मॉडल लेना हो आप अपने बजट के हिसाब से ले सकते हैं, क्योंकि बजट की अगर मैं बात करूं तो 3000 से लेके 5500 तक के गीज़र हैं जो मैंने इस लिस्ट में शामिल किए हैं। तो आप उनके फीचर्स देख लीजिए और प्राइस देख लीजिए, उसके हिसाब से अपने लिए आप सिलेक्ट कर सकते हैं एक बेस्ट गीजर। बाकी मेरी तरफ से पूरी तसल्ली है कि सेफ्टी फीचर्स को लेकर के किसी में कोई कमी नहीं है। अब बात करते हैं एक एक करके गीजर्स के बारे में। तो दोस्तों, सबसे पहले जो मैं गीजर आपको एडवाइस करने जा रहा हूं वो है एक्टिवा कंपनी का Activa aqua gas geyser. दोस्तों, ये ड्यूल टोन में आता है, ग्रे कलर की बॉडी होती है, ब्लैक कलर के ग्राफिक्स लगे हुए हैं इसके ऊपर, छह लीटर कैपेसिटी में आता है और सभी तरह की सेफ्टी आपको इसमें मिल जाती है। प्राइस की बात करूं तो बहुत ही बजट फ्रेंडली है, कोई भी बंदा इसको अफोर्ड कर सकता है। और परफॉर्मेंस की बात करूं तो काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस है, इसमें लगे हुए पार्ट्स जो हैं वो भी अच्छी क्वालिटी के हैं। जितने भी रिव्यूज़ हैं मोस्टली पॉजिटिव रिव्यूज़ हैं, तो आप इस गीज़र को ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। उसके बाद करें दूसरे गीज़र की, वो आता है दोस्तों हिंदवेयर की तरफ से, हिंदवेयर का एविटो gas geyser. ये भी गीज़र बहुत अच्छा है, कोई भी सेफ्टी फीचर ऐसा नहीं है जो गैस गीज़र में होना चाहिए और इसमें ना हो। ये भी एक बहुत अच्छी क्वालिटी के साथ आता है, परफॉर्मेंस वाइज भी अच्छा है और ये वाला गीज़र भी बजट फ्रेंडली है, कोई इतना महंगा नहीं है, तो आप इसके साथ भी जा सकते हैं। उसके बाद बात करूं मैं तीसरे गैस गीज़र की, जो आता है V-Guard की तरफ से, V Guard safe flow plus gas geyser. दोस्तों, V-Guard का ये गीज़र सभी तरह की सेफ्टी फीचर के साथ आता है, कोई भी ऐसा फीचर नहीं है सेफ्टी को लेकर के जो इसमें ना हो। छः लीटर की कैपेसिटी है, लो प्रेशर पे चलता है। इसको आप मल्टी स्टोरी बिल्डिंग में भी यूज कर सकते हैं, यानी कि लो प्रेशर पे भी चलता है, हाई प्रेशर पे भी चल सकता है। और दोस्तों, जितने भी गीजर मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ वो सभी में कॉपर का यूज किया गया है, जो कि बहुत अच्छा हीट एक्सचेंजर होता है। तो आप समझ सकते हो कि परफॉर्मेंस वाइज सारे के सारे गीजर आपको अच्छी परफॉर्मेंस देने वाले हैं। तो V-Guard के इस गीजर को आप कंसीडर कर सकते हो। उसके बाद बात करते हैं दोस्तों चौथे गीजर की, वो आता है रिकॉल्ड की तरफ से। दोस्तों, रिकॉल्ड कंपनी आप सब जानते हो गीजर्स के मामले में बहुत बड़ा नाम है, गीजर बहुत अच्छे होते हैं रिकॉल्ड के। तो रिकॉल्ड का Gas Geyser भी आता है जो भी किसी से कम नहीं है। इसमें एक डिजिटल डिस्प्ले दिया गया है जो ये दर्शाता है कि इनमें से जो पानी निकल रहा है, हॉट वाटर आ रहा है, उसका टेम्परेचर क्या है। और दोस्तों टेम्परेचर से सेंसर भी लगाया गया है जो कि ओवर हीटिंग से प्रोटेक्शन करता है। ये मॉडल भी छः लीटर का है, तो यानी कि इसमें भी वो सारे सेफ्टी फीचर्स हैं जो होने चाहिए gas geyser में, क्योंकि यूज़र फ्रेंडली होना चाहिए और यूज़र सेफ रहना चाहिए, क्योंकि गैस आप सब जानते हो एलपीजी से चलने वाली चीज़ है, तो सेफ्टी पहले देखनी है। तो रेकॉल से हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि इन्होंने बहुत अच्छी क्वालिटी यूज़ की होगी और परफॉर्मेंस वाइज भी अच्छा है, रिव्यूज़ भी इसके अच्छे हैं। आप रेकॉल के साथ जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। उसके बाद नेक्स्ट गीजर की जो आता है सूर्या की तरफ से, सूर्या डिजिटल Gas Geyser. दोस्तों सूर्या के वैसे तो बहुत सारे मॉडल आते हैं, तो आप अपनी कैपेसिटी के हिसाब से कोई सा भी ले सकते हैं। छः लीटर में भी आता है, पाँच लीटर में भी आता है, सात लीटर में भी आता है, बड़े भी आते हैं। तो यहाँ पर जो मैं मॉडल बता रहा हूँ वो छः लीटर वाला ही बता रहा हूँ। तो इसमें भी सारे के सारे सेफ्टी फीचर्स को ध्यान में रखा गया है। इसमें भी आपको छोटा सा डिस्प्ले मिल जाता है डिजिटल, जो कि पानी के टेम्परेचर को दिखाता है। और इस गीजर की परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छी है। इसके अंदर जो पार्ट्स लगे हैं वो भी बहुत अच्छी क्वालिटी के यूज़ किए गए हैं, इतनी जल्दी ख़राब नहीं होते हैं। और आप सब जानते हो सूर्या गैसेस के मामले में, स्टोव वगैरह के मामले में एक बड़ा नाम है, तो इनके गैस गीजर भी हैं जो वो बहुत अच्छी क्वालिटी को मेंटेन करते हैं और बहुत अच्छी परफॉर्मेंस देते हैं। इनके जितने भी रिव्यूज़ हैं मोस्टली पॉजिटिव हैं, तो आप इस गीजर को कंसीडर कर सकते हो। और बाद में बात करते हैं दोस्तों लास्ट में हैवल्स की। हैवल्स की तरफ से दोस्तों फ्लैग्रो Gas Geyser आता है, जो कि बहुत अच्छी क्वालिटी को मेंटेन किए हुए है और बहुत अच्छे रिव्यू हैं इसके। हालांकि थोड़ा सा महंगा है बाकियों से, लेकिन क्वालिटी बहुत अच्छी है, लुक बहुत अच्छी है। बाकियों में आपने देखा होगा कि तीन तीन नॉब होते हैं, इसमें सिर्फ दो ही नॉब हैं और सेफ्टी फीचर्स सारे हैं इसमें भी जो बाकियों में हैं। और ये भी दोस्तों लो प्रेशर पे भी चल सकता है, हाई प्रेशर पे भी चल सकता है और छः लीटर कैपेसिटी के साथ आता है, जो कि डोमेस्टिक यूज़ के लिए आइडियल साइज है, छः लीटर कैपेसिटी। और दोस्तों इसमें भी टाइमर लगा हुआ है ट्वेंटी मिनट का, तो मतलब सारी चीज़ें ऑलमोस्ट बराबर की हैं, सेफ्टी फीचर्स भी बराबर के हैं सभी गीजर्स में। तो जितने भी मैंने आपको गीज़र बताए हैं, I think छः बताए हैं, तो इनमें से आप कोई सा भी गीज़र कंसीडर कर सकते हो। इनके सभी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां पे जाकर और भी डिटेल्स चेक कर सकते हो कि कौन सी कंपनी क्या वारंटी ऑफर कर रही है और इसके अलावा और क्या फीचर्स आपको मिल रहे हैं। तो आप प्रॉपरली चेक कर लीजिए, आपस में कंपेयर कर लीजिए, प्राइस के अकॉर्डिंग जो आपके बजट में आता हो आप ले लीजिए। बेशक आप लोकल मार्केट से ले लीजिए या फिर ऑनलाइन ले लीजिए, क्योंकि दोस्तों वैसे तो बहुत सारे लोकल ब्रांड्स भी अवेलेबल हैं गैस गीजर्स के मामले में, बट हमें एक ब्रांडेड प्रोडक्ट ले लेना चाहिए। बेशक चार पाँच सौ रुपये ज़्यादा लग जाएं, लेकिन प्रोडक्ट एक अच्छा ले लेना चाहिए। एक सेटिस्फेक्शन हो जाता है दिमाग में कि ये प्रोडक्ट अच्छा चलेगा और अच्छी परफॉर्मेंस देगा। दोस्तों आपकी रिक्वेस्ट आ रही थी इसलिए मैंने एक वीडियो बनाया छोटा सा। आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर भी करें लोगों के साथ, और साथ में ही चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करो ताकि आने वाले और भी वीडियोस हैं जिनके नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहेंगे। मैं मिलूंगा आपको किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस you दोस्तों।